योग शिक्षक प्रशिक्षण कार्यक्रम में मैं हूँ आपके साथ डॉक्टर पवन कुमार चौहान, राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय शिक्षा संस्थान से। हमारा यह कार्यक्रम बहुत ही शानदार कार्यक्रम है उन सभी के लिए जो योग शिक्षक बनना चाहते हैं। योग का प्रचलन बहुत हमारे देश में चल रहा है और आज न केवल हमारे देश में बल्कि सभी देशों में योग का प्रचार और प्रसार बहुत ही शानदार तरीके से हो रहा है। और आज स्वस्थ होने के लिए, स्वास्थ्य के लिए हर पर्सन स्वस्थ होना चाहता है तो योग के माध्यम से वो आगे आया है। हमारे साथ इस कार्यक्रम में जुड़े हैं प्रोफेसर सुरेश वरनवाल जी। मैं प्रोफेसर सुरेश वरनवाल जो यहाँ विभागाध्यक्ष हैं योग के, मैं उनका स्वागत करता हूँ और उनके लिए मैं ये पूछना चाहूँगा कि डॉक्टर साहब, योग के बारे में आप क्या कहना चाहते हैं?
जैसा कि हम जानते हैं, योग भारतीय संस्कृति में सांस्कृतिक और आध्यात्मिक विरासत के तौर पे हमें मिला है और ऋषियों की एक लंबी तपश्चर्या के बाद हम हम लोगों के लिए उन्होंने कुछ चीज़ें हमारे लिए छोड़ी है। उसमें ज्ञान योग, भक्ति योग, हठ योग, राजयोग, कर्म योग, एक सारे योग की पद्धतियाँ हैं। लेकिन अभी हठ योग पे बहुत ज़्यादा लोग ज़ोर दे रहे हैं और ये हठ योग की विभिन्न पद्धतियों को ज़्यादातर अपने प्रयोग में ला रहे हैं। योग का अगर हम देखें तो हमारे मनुष्य के विकास में संपूर्ण योगदान है। संपूर्ण मनुष्य बनाने की दिशा में योग का एक विशेष योगदान है। तो संपूर्णता की ओर जाने के लिए हम अगर देखें तो मेरा विकास कैसे होगा तो उसके लिए भी योग मार्ग बताता है। हम स्वस्थ रहें इसका भी मार्ग बताता है। हम अगर कुछ हमारे साथ कुछ समस्याएँ जुड़ गई है शारीरिक, मानसिक, उसका भी निदान और स्वास्थ्य के लिए जो कुछ ज़रूरी चीज़ें हैं नियमित वो करने की विधि बताता है। बहुत सारे आजकल योगाचार्य और योग प्रशिक्षक समाज में हैं। तो यहाँ ये एक प्रयास किया जा रहा है इस प्रशिक्षण के माध्यम से कि एक प्रशिक्षित व्यक्ति प्रशिक्षण दे और योग का सही स्वरूप प्रशिक्षित व्यक्तियों के द्वारा जाए, इस पाठ्यक्रम के माध्यम से ये प्रयास किया जा रहा है।
यानी डॉक्टर साहब, आप कहना चाहते हैं कि जो योग टीचर्स ट्रेनिंग प्रोग्राम है ये बहुत इम्पोर्टेंट प्रोग्राम है और जहाँ तक आपका कहने का जो प्रश्न है या जो लक्ष्य है, आप कहना चाहते हैं कि इस पाठ्यक्रम के माध्यम से जो योग टीचर्स हैं वो वास्तव में सही दिशा में लोगों को योग करा पाएंगे और उनको एक सही दिशा दे पाएंगे।
हाँ, इस पाठ्यक्रम के माध्यम से ये एक प्रयास किया गया है कि जो भी योग प्रशिक्षक बने उनको कुछ ज़रूरी चीज़ें बता दी जाएं, प्रशिक्षण की कुछ जो बारीकियां हैं वो सीख लें, फिर वो प्रशिक्षण में उतरें।
जानने के लिए तो हम बहुत सारी चीज़ें व्यक्तिगत अभ्यास के लिए सीख लेते हैं, लेकिन दूसरों के प्रशिक्षण के दौरान बहुत सारी सावधानियों की आवश्यकता होती है। तो वो आवश्यकता अनुसार उन्हें सीख के और फिर उन्हें प्रशिक्षण देने जाना चाहिए। उसी के लिए एक व्यवस्था बनाई जा रही है इस संस्था के द्वारा, मुक्त विद्यालय, राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय संस्था के द्वारा।
राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय संस्थान के द्वारा। जी।
तो एक ये अच्छा प्रयास है और हम ये चाहेंगे कि इस प्रयास में जो भी इसमें सहभागी बन रहे हैं वो भी अपना सही सही योगदान देने का प्रयास करें।
तो डॉक्टर साहब, राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय शिक्षा संस्थान का जो ये पाठ्यक्रम है, ये कितना महत्वपूर्ण और कितना लोगों के लिए सही साबित हो सकता है, इसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
पाठ्यक्रम अच्छा बनाने का प्रयास किया गया है विभिन्न विद्वानों के माध्यम से। इसमें एक उसके संपादन में उनके देख रेख में तैयार हुआ है, तो निश्चित तौर पे पाठ्यक्रम तो अच्छा है। पाठ्यक्रम के जो इम्प्लीमेंटेशन का मैटर है उसमें हम इनके अधिकारियों से और इनके जो उपयोग करने वाले लोग हैं उनसे अपेक्षा करते हैं कि वो ढंग से करें, ताकि जिन आदमियों को और जिन प्रशि-, योग प्रशिक्षकों को इसमें जोड़ना चाहते हैं उन्हें उचित प्रशिक्षण प्रशिक्षक के द्वारा, अच्छे प्रशिक्षक द्वारा प्रदान किया जा सके, जिससे वो फिर से वो उस प्रशिक्षण प्रक्रिया को आगे बढ़ा सकें।
जी।
योग वैसे बहुत ज़्यादा प्रचलित है और बहुत विवादित भी है। बहुत तरह की योग पद्धतियाँ नई नई आ गई हैं। प्राचीन पद्धतियों को छोड़ के हम नई नई पद्धतियों को रोज़ बना रहे हैं, लेकिन उसमें कहीं ना कहीं योग की जो आत्मा है वो एक तरह से धूमिल होती चली जा रही है। एक सर्वांगीण योग पद्धति की आवश्यकता है जिसमें शरीर, मन, आत्मा तीनों को जो सो हम समाहित कर सकें, तीनों को ऊर्जा ऊर्जा से भर सकें। और ये मुख्य पर्पस है योग का, जिसमें हम मोक्ष तक अपनी यात्रा कर सकते हैं।
जी।
योग मोक्ष मार्ग है।
जी, बिल्कुल बिल्कुल डॉक्टर साहब, आपने बहुत ही सही कहा, क्योंकि आजकल योग में जो इंस्टीट्यूशंस हैं अलग अलग तरीके से अलग अलग पोस्चर में योग कराते हैं, तो वो एक ठीक नहीं है और जो सर्वमान्य है पद्धति उसके अनुसार हमें चलना चाहिए, जहाँ तक मैं समझता हूँ, मैं भी यही कहना चाहता हूँ। और जो NIOS का ये पाठ्यक्रम है योग टीचर ट्रेनिंग प्रोग्राम का, इस प्रोग्राम में तो डेफिनेटली आप के सानिध्य में ये प्रोग्राम बना है। प्रोफेसर ईश्वर भारद्वाज जो विभागाध्यक्ष हैं गुरुकुल कांगड़ी यूनिवर्सिटी से, आ, उनके सानिध्य में ये प्रोग्राम बना है और भी बड़े विद्वजन हैं तो उनके माध्यम से ये प्रोग्राम बना है और सार्वजनिक रूप से स्वीकार करने वाला ये हमारा सिलेबस है, क्योंकि नेशनल लेवल पर हमारा एजुकेशन बोर्ड NIOS काम करता है और हमारा बिल्कुल ये प्रयास है कि जो सर्वमान्य पद्धति है उसके अनुसार ये कार्यक्रम चलना चाहिए और प्रॉपर ट्रेनिंग होनी चाहिए और लोगों को सही दिशा में मार्गदर्शन होना चाहिए योग का।
हाँ, जैसा कि योग में योग में अगर देखते हैं तो घेरंड ऋषि ने सात अंगों की चर्चा की है।
जी।
सात तरह के हमारे जो शारीरिक, मानसिक, प्राणिक, और मनो शारीरिक मनो आध्यात्मिक और अंत में जाके आध्यात्मिक भी शुद्धिकरण की बात इसमें बताई गई है।
जी।
तो ये क्रमशः अगर हमें इम्प्लीमेंट करना है तो प्रशिक्षक को भी कुछ इन अनुभवों से गुजरना चाहिए और इसीलिए प्रशिक्षण की आवश्यकता है कि जब तक वो खुद अनुभव नहीं करेंगे तब तक दूसरों को नहीं बता पाएँगे। तो इस पाठ्यक्रम में इस तरह की चीज़ों को रखने का एक प्रयास किया गया है जो प्राचीन है, अनुभूत है और पुनः अनुभव करने योग्य भी है, ताकि मनुष्य जीवन हमारा उच्चतर और श्रेष्ठतर बने। तो एक प्रयास है और इस प्रयास में हम सभी को, जो भी इसमें आयोजक हैं, प्रायोजक हैं, उनको बहुत सारा धन्यवाद और बहुत शुभकामनाएँ देना चाहते हैं।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर साहब आपका। बहुत ही उम्दा और बड़ी अच्छी जानकारी आपने इस विषय में दी और पाठ्यक्रम की जो आपने इम्पोर्टेंस बताई और इसका जो वास्तव में सही उपयोग हो पाएगा। और हमारा भी प्रयास होगा कि जो इसके जो ट्रेनर होंगे, जो प्रशिक्षण देने वाले लोग होंगे, बहुत सारे जब प्रशिक्षण इसके देने वाले लोग होंगे तो उनकी एक ट्रेनिंग, हमारा प्रयास हुआ कि देव संस्कृति विश्वविद्यालय में हम उनका एक अलग से प्रशिक्षण का कार्यक्रम रखें ताकि उनको सही दिशा में एक आपका भी मार्गदर्शन मिल सके। डॉक्टर साहब बहुत बहुत धन्यवाद आपका। इस पाठ्यक्रम के बारे में आपने बहुत सारी जानकारी हम सभी को दी और मुझे उम्मीद है कि ये पाठ्यक्रम हम सभी के लिए बहुत ही कारगर और उपयोगी सिद्ध होगा और हमारे देश में इस पाठ्यक्रम का एक समुचित उपयोग करके लोग सही दिशा में योग कर पाएंगे, सीख पाएंगे और स्वास्थ्य को उन्नत कर पाएंगे। यही हमारा और राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय शिक्षा संस्थान का लक्ष्य है। बहुत बहुत धन्यवाद आपका डॉक्टर साहब, बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।
नमस्कार।